Hello and Welcome Friends, Inventory Info का उपयोग आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Tally Prime में Inventory Info, यानि की Inventory के बारे में जानकारी, Inventory यानि आप समझ सकते हैं Stock की Detail, जो भी हो, कितना Stock है, ठीक है अब यह देख सकते हैं Gateway of Tally पर हमें हैं, हम Tally Prime को यूज कर रहे हैं, Tally ERP9 को यूज नहीं कर रहे है Tally Prime, Tally ERP9 का Upgraded Version है, आप चाहे तो इसको Upgrade कर सकते हैं अपने Tally ERP9 को, ठीक है अब यहां से Display More Reports, यहां पर आपको जाना है, ठीक है, जैसे ही जाएंगे तो यह एक Window Open होगे Display More Reports की, ठीक है, और यहां पर आपको मिलेगा Statement of Inventory, ठीक है E-Press करेंगे, तो यह पूरी की पूरी Inventory की, अब यहां पर आपको क्या करना है, Stock की Query देखनी है तो यहां पर क्लिक करेंगे, और Stock की पूरी Query आप देख पाएंगे, जैसे C Programming की Book है, ठीक है तो यह कब खरीदी गई, ठीक है, और उसके Date और Quantity, Discount मिला है कि नहीं मिला है यह सारी Details जो है, यहां पर Show हो जाएंगी, और अगर आपने Go Down बना रखा है, तो वो किस Go Down में डाला गया है, यह भी Show हो जाएगा, ठीक है अब यहां पर देख सकते हैं, यह Sell की Detail है, तो Sell तो हुआ ही नहीं है, पर्चेज और Sell, दोनों की एक सार डीटेल आप देख पाएंगे, अगर आप Stop Query का Use करेंगे, तो ठीक है अगर इसी तरह से मैं बाहर आता हूँ, और अगर मालेज यह Keyboard की Detail देखने है, Keyboard कितना Item Sell हुआ या Purchase हुआ, तो यह देख सकते हैं, Keyboard किस किस Date में कितनी Quantity के इसा आप से खरीदा गया है, और कितना कितना Cost है उसकी, और इसके अलावा Main Location में रखा गया है, और New Colony, यह भी दिखा रहे, 6 Quantity कोल मिला के Sell की गई है, ठीक है, देखिए यहाँ पर जो है, अबिनाश यह जो Data Party है, इनको 6 Quantity Sell करी गई है, ठीक है, तो इस तरह से यह पूरी की पूरी Report यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, Go Down किस Go Down में रखा गया, यह सारी Detail यहाँ पर दिखाए ठीक है, एवरेज प्राइस यहाँ,